पिछले एपिसोड में एबिसल लैंड की आर्मी एबिसल बग के ऊपर अटैक करने के लिए आने लगी थी, जिसे देख वाइबिंग और क्वीन एक साथ मिलकर उनका सामना करने के लिए रेडी हो गए थे। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सिंगुन एक अजीब से जगह पर आया होता है और फिर वो कहने लगता है कि क्या यही डेथ स्टॉर्म है। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि वो लियूसियान के कही हुई बातों को याद करने लगा था, जहाँ पर लियूसियान ने कहा था कि इस दुनिया में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि लव से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके बारे में वो याद करते हुए कहने लगता है कि मैं केवल तुम्हारे लिए जेनलिंग कॉन्टिनेंट से यहाँ पर आया, लेकिन आखिरकार अब तो ऐसा लगता है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सोचकर वो काफी उदास हो गया था और फिर कहने लगता है कि गॉड, आप इस तरह से मेरे साथ में क्यों खेल रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बाइबिंग और क्वीन भी अपने आर्मी के साथ में एबिसल एंट का सामना करने के लिए रेडी होते हैं, लेकिन असल में एबिसल एंट भी बहुत बड़े तादाद में थे, जिसके वजह से इनका सामना करना इतना भी आसान नहीं था। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वे किसी भी तरह से इनको रोकना चाहते थे और इसीलिए वे तुरंत अपने एरो का यूज करते हुए इनके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। तभी क्वीन कहने लगती है कि अभी यहाँ पर जो एंट आए हैं वे उड़ने वाले नहीं है, लेकिन असल में इनके अलावा इनके आर्मी में निर्वाणा रिल्म वाले किंग और क्वीन भी हैं, इसीलिए अगर वे भी यहाँ पर आ गए तो उनका सामना करना हमारे लिए काफी मुश्किल होगा। तब इसकी ऐसी बात सुनकर बाइबिंग उससे कहती है कि हमें जल्दी ही इसके बारे में कुछ करना होगा, नहीं तो अगर हमने इसमें ज्यादा देरी कर दिया तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं कि वो यहाँ से इसके लिए मदद मांगने चली जाती है, जबकि क्वीन और बाकी आर्मी किसी तरह से एबिसल लैंड को आगे बढ़ने से रोकने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक आदमी योयो की गर्लफ्रेंड के पास में आया हुआ था, जो उसे दूसरे रेस्टोरेंट से आए हुए इनकम के बारे में बता रहा होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो भी इसे लेकर चेक करने लगती है, लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि और कोई भी निर्वाण रिल्म के हंड्रेड डीमन बीस्ट के कॉर्पसेस को लेकर आ गया था, जिसके बारे में देखते ही वो भी कहने लगती है कि यह तो काफी अच्छा है और इसीलिए अगले मिशन पर गोल्डन विंड के रिवॉर्ड को डबल कर दिया जाएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वे भी इस बात से काफी खुश हो गए थे और फिर वो इसके लिए इसकी तारीफ भी करने लगते हैं। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि बाइबिंग भी भागते हुए इसके पास में आती है, जिसे देखते ही वो इससे पूछने लगती है कि तुम इतनी परेशान क्यों हो। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गुमैन भी अपने स्काई स्प्लिटिंग स्लैश टेक्निक को अकेले में प्रैक्टिस कर रहा होता है और इसे देख ऐसा लग रहा था कि वो इसमें काफी टैलेंटेड हो गया है। इसके बाद वो कहने लगता है कि वैसे तो मैं इसे यूज करने में काफी अच्छा हो गया हूँ, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि इसमें कोई चीज मिसिंग है। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि बाइबिंग इसके पास में भी आ जाती है और इसे बताती है कि सिंगुन को तुम्हारी मदद की जरूरत है। जिसके बाद हम देखते हैं कि गुमैन भी तुरंत इसके लिए रेडी हो गया था। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि लियूसियान डीमन स्पिरिट एरो के बारे में देख रही होती है और फिर कहने लगती है कि इसके वजह से तो डीमन क्लैन पूरी तरह से पागल हो चुका है, लेकिन क्या सच में उनको ऐसा लगता है कि हम इंसानों को इस तरह से बुली करना आसान है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि बाइबिंग इसके पास में भी आ जाती है, क्योंकि उसे पता था कि लियूसियान वैसे तो मार्शल एम्परर रिल्म में है, लेकिन इसके बाद भी उसके पास में पहले से ही सुप्रीम एम्परर की कॉम्बैट पावर है, इसीलिए अगर वो इनकी मदद करने के लिए मान गई तब इस तरह से एबिसल लैंड के खिलाफ में बैटल को जीतना इनके लिए आसान हो जाएगा। तभी लियूसियान भी उससे पूछने लगती है कि क्या सिंगुन के साथ में कुछ हुआ है। तब इस पर बाइबिंग कहती है कि अगर दूसरा कोई चांस नहीं होता तो फिर सिंगुन आपको ज्वाइन करने के लिए अलाउ नहीं करता।
लेकिन इस समय हम किसी भी तरह से उसे हारते हुए नहीं देख सकते। जिसके बाद हम देखते हैं कि एबिसल वॉर के बारे में जानकर वो भी काफी परेशान हो गई थी और फिर वो हैरान होते हुए कहने लगती है कि उसने तो एबिसल स्पिरिट डीमन को जीत लिया, जो कि असल में एक तरह से लेजेंडरी क्रिएचर है और वे र्यून और फॉर्मेशन के बारे में बहुत ही अच्छे से जानते हैं। तभी बाइबिंग उससे कहने लगती है कि एबिसल बग और एबिसल एंड के बीच में फाइट हो रही है, इसीलिए हमें किसी भी तरह से एबिसल एंड के साथ में फाइट करके एबिसल बग को बचाना होगा। जिसके बारे में जानकर लियूसियान कहने लगती है ऐसा लगता है कि अब मुझे भी अपना बेस्ट ट्राई देना होगा, क्योंकि वह तो सुप्रीम एम्परर के बराबर वाले पावर को जनरेट करने के लिए काबिल है। जिसके बाद बाइबिंग उससे कहती है कि आप इसके बारे में पूरी तरह से रिलैक्स रहिए, क्योंकि हमने सपोर्ट करने के लिए सुप्रीम एम्परर एबिसल को भी इन्वाइट किया है। लेकिन इसके बारे में सुनते ही लियूसियान की हैरानी और भी ज्यादा बढ़ जाती है और फिर वो कहने लगती है कि सिंग्यू ने तो सुप्रीम एम्परर एबिसल को भी अपना फ्रेंड बना लिया। इसके बाद वो कहने लगती है कि वह तो काफी पावरफुल है और यहाँ तक कि सुप्रीम एम्परर हान भी उससे डरती है। अब इन सारी बातों के वजह से लियूसियान काफी परेशान होने लगी थी और फिर कहने लगती है कि उसने तो चुपके से इतने स्ट्रॉन्ग एबिसल पावर को डेवलप कर लिया, जबकि मैं तो अभी भी एक छोटे से मिलिट्री एकेडमी की डीन हूँ। तभी बाइबिंग उससे कहने लगती है कि आप सुप्रीम एम्परर के जैसे पावरफुल हैं, इसीलिए अगर आपने हमें ज्वाइन कर लिया तो हमारे जीतने का चांस बढ़ जाएगा। लेकिन वहीं लियूसियान सोचने लगती है कि तीन दिन में डीमन क्लैन भी हमारे ह्यूमन टेरिटरी के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देंगे, और जबकि मैंने तो ह्यूमन रेस का सिक्स्थ सुप्रीम एम्परर बनने के लिए प्रॉमिस किया है और इसीलिए मैं इस बैटलफील्ड को कैसे मिस कर सकती हूँ। अब इस तरह से हम देखते हैं कि उसने इसके बारे में पूरी तरह से डिसाइड कर लिया था और फिर वो बाइबिंग से कहती है कि मैं यहाँ से नहीं जा पाऊंगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर बाइबिंग भी पूरी तरह से हैरान हो जाती है और फिर सोचने लगती है कि सिंगी ने तो अपना सारा स्टेटस और रिसोर्स इसे दे दिया, लेकिन इसके बाद भी इसने बिना सोचे हमारा साथ देने से मना कर दिया। तभी लियूसियान अपने आइस स्वॉर्ड के बारे में बात करते हुए कहती है कि मैंने इस एम्परर वेपन को एम्परर आर्सेनल से चूज किया था, जो कि मेरे लिए बहुत ही सुटेबल है। तब इसके बारे में सुनकर बाइबिंग उससे कहने लगती है कि मैं आपको इस स्वॉर्ड से भी बड़ा चांस दे सकती हूँ, लेकिन फिर भी मुझे समझ में नहीं आता कि सिंगयुन तो इतना बड़ा हीरो है, लेकिन इसके बाद भी वो आपके जैसे आदमी के प्यार में कैसे पड़ गया। तब इसके बारे में सुनकर लियूसियान उससे कहती है कि तुम क्या कह रही हो। जिसके बाद बाइबिंग उससे कहती है कि क्या यह बात सही नहीं है, और इसीलिए उसने अपने पास वाले हर एक चीज को आपको भी दे दिया। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि लियूसियान की आंखों से फिर से आंसू आने लगे थे, जिसे देख वो हैरान होती है कि उसके साथ में ऐसा क्यों हो रहा है और अचानक से इस तरह से उसकी आंखों से आंसू कैसे आ रहे हैं। इसके बाद वो बाइबिंग से कहती है कि मैं अभी के लिए केवल यही जानना चाहती हूँ कि मेरे पास में अपने कल्टीवेशन को इम्प्रूव करने के लिए कौन सी अपॉर्चुनिटी है। तब इस पर बाइबिंग उससे कहती है कि वह ट्रेजर आपको ऐसा डिफेंस देगा जिसे कि रिइंकार्नेशन एम्परर भी डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता। तब इसके बारे में सुनकर लियूसियान भी इस बात से हैरान हो जाती है और फिर कहने लगती है कि मेरे पास में भले ही सुप्रीम एम्परर की पावर है, लेकिन मेरा डिफेंस अभी भी मार्शल एम्परर के लेवल में है, जो कि असल में एक तरह से मेरी कमजोरी है। इसके बाद हम देखते हैं कि उसने इस ट्रेजर को हासिल करने का डिसाइड कर लिया था और फिर वो बाइबिंग से कहती है कि तुम इसके लिए क्या चाहती हो, जिस पर बाइबिंग उससे कहती है कि आपका हेवनली फीदर ड्रेस। लेकिन यह सुनते ही लियूसियान उससे कहती है कि उसने यह चीज मुझे अपने प्यार के निशानी के रूप में दिया था और इसके अलावा यह तो मेरा फ्यूचर वेडिंग ड्रेस भी है, इसीलिए मैं तुम्हें इसे नहीं दे सकती।
तब इस पर बाइबिंग उससे कहती है कि अगर आप सच में सिंगजुन से प्यार करती हैं तो फिर इसके लिए मैं आपको यह चांस दे सकती हूँ, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि आप इसके लिए लायक ही नहीं है। जिसके बारे में सुनकर लियूसियान उससे कहती है कि तुम इसके अलावा अपनी कोई दूसरी रिक्वेस्ट बताओ। लेकिन हम देखते हैं कि बाइबिंग इसके बातों को इग्नोर करके यहाँ से जाने लगती है, जिसके बाद लियूसियान भी अपने आइस पावर का यूज करके उसे रोक देती है। यह देख बाइबिंग उससे कहती है कि आखिरकार आप मेरे साथ में क्या करना चाहती हो, क्योंकि अब किसी भी कीमत पर मेरा कंडीशन चेंज नहीं होगा। अब इतनी बात कहने के बाद वो कहती है कि इसके लिए तो सुप्रीम एम्परर भी आपस में फाइट कर सकते हैं, लेकिन क्या इसके बाद भी ये हेवनली फीदर ड्रेस आपके लिए कीमती है? तब इसके बारे में सुनकर लियूसियान सोचने लगती है कि अगर वह ट्रेजर मुझे किसी भी तरह से मिल गया तब इस तरह से मैं भी सुप्रीम एम्परर के जैसे बन जाऊंगी, और फिर अगर मैंने इसे अपने नाइन कोल्ड के साथ में कंबाइन कर दिया तो इसकी पावर और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो बाइबिंग की बात मानने के लिए रेडी हो गई थी और फिर उससे कहती है कि मैं तुम्हें इस हेवनली फीदर ड्रेस को दे देती हूँ। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि लियूसियान को पता था कि इस बात से सिंगजुन काफी परेशान होगा, मगर फिर भी वो सुप्रीम एम्परर बनने के लिए, डीमन क्लैन को डिस्ट्रॉय करने के लिए और ह्यूमन रेस को प्रोटेक्ट करने के लिए इसके लिए मान जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि बाइबिंग ने भी इसके हेवनली फीदर ड्रेस को ले लिया था और फिर उससे कहती है कि यह आइस स्वॉर्ड आपके लिए सुटेबल नहीं है, इसीलिए आप वेपन आर्सेनल जाकर किसी टर्टल सेल को खोज लेना, क्योंकि इसे मर्ज करने के बाद आपको बैटल किंग आर्मर मिल जाएगा। इसके बाद वो यहाँ से जाते हुए कहती है कि सिंगयू ने तो आपके लिए इतना सब कुछ किया, लेकिन क्या सच में आप इसके लिए काबिल हो? तभी इसी बीच हम देखते हैं कि ड्रेस देने की वजह से लियूसियान को काफी दर्द होने लगता है और इसीलिए वो हैरान होती है कि फिर से उसके साथ में ऐसा क्यों होने लगा। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना, और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।